हेलो दोस्तो तो उत्तर पाट शाला में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे 21 जुलाई के उत्तराखंड से रिलेटेड सभी इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स के बारे में और आज की नेशनल और इंटरनेशनल करेंट अफेर्स की दोस्तो आज की वीडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाली है बहुत ज़्यादा महत्रपूर्ण खबर इसमें है और एक्जाम के वियू से बहुत ज़्यादा क्वेशन तिसके अंदर से पूछे जा सकते हैं आज हम बात करेंगे उत्राखंड में बादल फटने की बुरांस के पहले जंगल के उपर और साथ ही जमीन में पतनी को भी अब जो हक मिलने वाला है उस कानून के उपर उससे पहले दोस्तो कल के सही जवाब देने वाले नितिन कुमार, नेहा आरिया, जोती भट, शाक्षी, आरिया, अभिलाशा चौधरी और कमलेश जोसी आप सभी ने मिलकुल सही जवाब दिया है, मैं फिर से आप से कहता हूँ, आप अभी जाकर के वीडियो की कमेंट बॉक्स में जोती भट का आंसर पढ़ सकते हैं, एक काफी बहतरीन आंसर इन्होंने दिया है, उस तरीके से आप सब कोशिश कीजिए उसको लिखने की, तो म इसी अव संगरचना निधी के बारे में सत्यन नहीं है, एग्री कल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर, फंड के बारे में कौन सा कथन सत्यन नहीं है, विच वन अब दो फॉलविंग इस नौट ट्रू, पहला, योजना की अवधी वित्तिय वर्षे दोजार बी से किस से दोजार 29, 30 तक 10 वर्षों के लिए है, अगला, इस योजना के तहट, एक लाख करोड रुपे का जो लोन है, रिन है, वो मनजूर किया जाएगा, और वित्रिद किया जाएगा, रिन की अदाएगी के लिए अधिस्तगन, नियुनतम तीन महीने से लेकर अधिक्तम दो साल तक होगा, तीन महीने से लेकर दो साल तक का आपको लोन मिल सकता है, और तीन परतिशत की ब्याज दर्स दो करोड रुपे तक के रिन के लिए लागू होगी, तो इन चारों मैसे कौन सा कथन सही नहीं है, यह आपको बताना है रुस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है, मौन मेले की स किस राजाने की थी प्रताब शाह नरेंद्र शाह प्रध्युम्न शाह या व्रुक्त में से कोई नहीं इन दोनों प्रशनों का उत्तर आपको आज की वीडियो अंत तक देखने से प्राप्त हो जाएगा और आपको कमेंट बॉक्स में इन दोनों प्रशनों का उत्तर देना है चलिए शुरू करते हैं पहले एन आई की खबर देखते हैं पाँच जो घर है मुनशारी में वो बहुत हाई रेनफॉल या हम कहें बादल फटने के कारण छती ग्रस्त हो गए हैं और इसी खबर के बारे में अगर विस्तार से चर्चा की जाए दोस्तो तो रविवार की रात को हुई भारी बारिश में मुनशारी के टागा गाउं और बंगा पानी के गेला गाउं में बादल फटने से तवाई मची तो तीन लोगों की इसमें मौत हुई है दोस्तो और उसक के साथ ही मुंचारी के टागा गाउं में भी बादल फटा है तो इस तरीके से जो एनाई की तरफ से तस्वीर हमें मिली है उन्हें आप देख सकते हैं और इससे पहले सनिवार को भी उतराखंड के पिथरागर जिले में भारी बारिज के बाद गोरा नदी के पानी में चार घ बह गए थे हैं और अगर बात की जाए इससे पहले की भी तो हमने बात की थी लिलम सड़क के उपर भी तो लिलम सड़क भी इसमे च्छती ग्रस्त हो गई थी दूस्तो चलिये शिमला मौसम विज्ञान केंडर ने आपको यह भी बारिष के लिए yellow alert जारी किया गया है तो orange alert, yellow alert, red alert और black alert, red alert के बारे में भी हमने बात किए दूस्तो और विभाग ने कहा कि राज्ज के मैदानी भागों में, کम उच्चियों और मध्यम पहाडयों में, अगले तीन दिनों में बहुत भारी बारिष ओने की कहते हैं बादल फटना जिसमें की बिजली गड़कना ये सारी चीजें भी हो सकती है और ये अपने आप में बाड के हालात पैदा करने के लिए काफी है चलिए अगर एक नॉर्मल डेफिनेशन की बात की जाए वैसे तो बादल फटने की परिबासा है अलग लग है नॉर्मल बात की जाए दोस्तो तो हजार एक सो मिली मीटर से ज़्यादा बारिस अगर होती है सो मिली मीटर से ज़्यादा बारिस अगर होती है या हम कहें 3.9 इंचेस सो मिली मीटर पर आवर की अगर पर बारिश होती है तो हम कहते हैं कि इस लिए इसका नाम जो है प्लाउड बस पड़ा है बरतमान में ये अवधारणा मानी नहीं जाती है कि जब गर्म हवाएं जाती है और कहीं ठंडी हवाओं के साथ कॉलाप्स करती है मिलती है तो ऐसी कंडीशन में बादल फटनी की जुस्तिती है वो पैदा होती है चलिए बात कीज़े अगली तो मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत ने खहा है कि केंद्र सरकार द्वारा प्रारंब की गई क्रिशी औव संगरचनान निधी के तहत वित्ती सुविध अगार दने में सायक होगी और इससे ग्रामीन और त्विवस्था को मजबूती मिलेगी तो केंद्र सरकार की ओर से सुरू की गयी इस यूजना की जानकारी जो है वह सभी राज्यों को दी जा रही है तो ऐसे में क्या हुआ ग्रामीन विकास एवं पंचाइटी राजमंत्र नरेंदर सिंह तोमर दोरा एक पत्र भेजा गया जिसमें इसकी जानकारी जो थी वो दी गई मुख्यमंत्री त्रिवेंदर सिंह रावज जी को जिसमें अलग-अलग चीजों के बारे में बताया गया इसमें बताया गया कि तीन प्रतिशत की वार सिख दर से ब्याद छोट प्रदान की जाएगी ये सब कुछ तो इसके बारे मैं हम विस्ति चर्चा करेंगे दोस्तो तो 8 जुलाई 2020 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्सता में क्या हुआ था एगरी कल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड यानि की कृषी अव संगरचना निदी की सुरुवात की गई थी दोस्तो चलिए तो ये जो एगरी कल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है ये क्या है 20 लाख करोड का जो आत्म दिर भारत का पैकेज था उसी का एक हिस्सा है दोस्तो तो इसमें देश के बैंकों और वित्तिय संस्थानों के माध्यम से क्रिशी छेत्र जैसे किसान, उदपादक, संगठनों, स्टार्टप्स, प्राथमिक क्रिशी साख समीतियों, क्रिशी उद्धिमियों को रिन के रूप में एक लाख करोड रुपे तक की वित्ती सायता की जाएगी, चलिए इसके बारे में इसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स के उपर डिसकेशन कर लेते हैं, पहला देखिए, योजना की अवदी जो है, वो दोजार बीस एक किस से दोजार उनतीस तीस तक है, यानि कि दस साल की इसकी अवदी है, अगला एग्रिकल्चर इंफरस्ट्रक्चर फंड के प्रबंधन और निगरानी के लिए प्रबंधन सूचना प्रणाली, यानि कि M.I.S. Management Information System Platform का उप्योग किया जाएगा, अगली बात की जाए, इस योजना के तहत एक लाख करोड रुपे के रिन मंजूर और वित्रित किये जाएंगे, जिन में स subsidized ब्याजदर होगी, तो ये कितनी होगी, तीन प्रतिशत प्रतिवर्स होगी, और तीन प्रतिशत की ब्याजदर दो करोड रुपे तक के रिन के लिए लागू होगी, और रिन की अदाएगी के लिए अधिस्तगन नियुनतम छै महिने से लेकर अधिक्तम दो साल तक का ये credit guarantee fund trust पात्र उधार करताओं को credit guarantee coverage प्रदान करेगा, तो credit guarantee coverage दो करोड रुपे तक के रिन के लिए प्रदान किया जाएगा, तो ये थे सारे इसके important points, चलिए बात किजिए अगली तो उत्राखंड सरकार की युजना, अगर कामियाब हुई तो प्रदेश में जल्दी ही, परंपरागत रूप से चली आ रही जमीन का मालिकाना हक पत्रियों का भी होगा, तो इसमें क्या है दोस्तो, प्रदेश सरकार जमीदारी भूमी विनाश अधिनियम, जमीदारी भूमी विनास अधिनियम में संसोदन की तैयारी कर रही है और इस पे बैठक भी आगे जाके ह और कुछ समय पेहले इसमें संचोधन भी हुआ थ, जिसमें विदूआँ को अधिकार दिया गया थ, तो अब पुत्री को भी जमीन का या इधिकार दिने पर विचार किया जा रहा है, तो इसी में पत्नियों को भी कहाए सरकार गोल खातों का अधिकार देने की कोशिश कर रही है तो इससे होगा क्या कि जो महिलाएं हैं वो भी क्या कर पहेंगी इस भूमी के अधार पर लोन लेने में सक्षम होंगी चलिए इस एक्ट के बारे में थोड़ा बहुत देख लीजिए मेंली यह है उत्तर प्रदेश जमीदारी विनास एवं भूमी विवस्ता अधिनिया मुनीस्तों पचास या उत्तर प्रदेश जमीदारी विनास एमां भूमी विवस्ता अदिनिया मुनीस्ता बावणी ये संसोदन का था तो इसमें पहला संसोदन अगर उत्राखंड के हिसाब से देखा जाए तो आप देखेंगे 2003 का है उत्राँचल जमीदारी विनास एमां भूमी विवस्ता आदिनिया 2003 तो इसमें क्या संसोदन था दोस्तों जो विद्वाओं के उपर हमने पड़ा विद्वाओं को जमीन का अधिकार वो इसी संसोदन में दिया गया था 2003 में फिर देखिए साथ 2004 का देखिए उसके बाद 2007 फिर 2010 तो 2010 का उत्तराखंड प्रदे उत्तर प्रदे जमीदारी विनास और भूमी विवस्ता नियमा वली जो है इसमें अगर बात की जाए तो इसमें लगबग 6-6 महिने का दो बार एक्स्टेंशन था जमीन के उपर खेर जून 2012 13-2012 को इसका अंतिम जो संसुदन है वो देखने के लिए मिला था इसमें भी ऐसा ही कुछ 6-6 महिने के लिए गैब से एक साल तक का एक्स्टेंशन दिया जा सकता है जमीन के उपर कुछ कंडीशन में उसे बेचने के उपर जिला धिकारी का कुछ ऐसा संसुदन था छोड़ दीजिए वो इंपोर्टन नहीं है आपको याद रखना है इसके संसुदन जो थे उनके उपर और ये याद रखना है कि जो 2003 वाला संसुदन था उसी के अंदर विद्वाओं को भी एधिकार दिया गया था जमीन के उपर चलिए नरेंद्र नगर वन प्रभाग के स्डियो मनमुहन सिंग बिस्टैवम जौनपूर रेंज के करमचारियों की कोशिशों से इन दिनों बुरास खंडा में बुरास का जंगल तैयार किया जा रहा है अब आप अगर बुरास खंडा नाम देखंगे टीरी के अंदर ये है बुर बुरास खंडा में पहले बुरास नहीं हुआ करते थे तो यहां बुरास का जो जंगल है उसको कृतिम रूप से तैयार किया जा रहा है तो जो राज्यवरिक्ष बुरास के पौधों से प्रदेश का पहला बुरास का जंगल तैयार किया जा रहा है तो ये कहां किया जा रह के जौनपूर रेज के बुरास खंडा में पांच हेक्टेर छेत्र में उत्राखंड का पहला बुरास जंगल तहियार किया जा रहा है 2012 में मसूरी वन प्रभाग और जौनपूर रेंज के ततकालीन वन छेत्रा दिकारी मनमोहन सिंग बेस्ट ने इस छेत्र में बुरास के पौदों का वनी करण करने की योजना बनाई थी फिर नर्चरी वर्चरी लगाई गई दोस्तों और अब जो है वहाँ जंगल जो है वो पाच हेक्टेर भूमी पर अच्छी खासी वृद्धी जंगल की देखी जा रही है तो बात कीजाए जोनपूर की तो जोनपूर के लोग एतिहासिक मौण मेला वर्चों से मनाते आ रहे हैं काफ़ important question है मौन मिला कहा मनाया जाता है जानपूर में मनाया जाता है तो बुजुर्गों के मताबिक या मिला जो है या टीरी नरेंद्र शाह ने सुरू करवाया था वो टीरी नरेंद्र से स्वेम अगलाल नदी जो है अगलाल नदी मा करके उन्होंने मौन डाली थी दोस्तो तो यह मौन क्या है यह तिम्रू की बाहरी चाल को सुखाने के बाद घराट में पीस कर उसका पाउडर बनाया जाता है तो वो है मौन तो मौन मिला मनाया जाता है जानपूर में टीरी के अंदर चलिए किदारना धाम का प्रशाद अब भक्तों को घर बेठे ही प्राप्त हो सकता है तो यह क्या है दोस्तो एक उनलाइन पोटल शुरू किया गया है e-commerce site है onlineprashad.com इसमें 451 रुपे में अप देश विदेश कहीं भी किदारना धाम का प्रशाद मगा सकते हैं तो इसमें क शे सामगरियां है आठ चॉलाई के लड़ू, बेल पत्र, हवन सामगरी, रुदराक, शिभस्म, बदरी, केदार कार्ड यह सब कुछ इसके अंदर आपको मिलेगा आपको इसमें इस site को खोलना है आपका नाम, address इसमें डालना होगा पेमेंट करना होगा और आपको प्रशा के थो भी हमसे जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक को क्लिक कीजिगा दोस्तों, सो थैंक यू, तिल नेक्स वीडियो